हाय स्टूडेंट्स, ये A Letter to God जो चैप्टर है उसका दूसरा पार्ट मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। अब इसके पहले मैंने आपको पढ़ाया था कि भगवान सब कुछ देख लेता है, यहाँ तक कि इंसान के अंतःकरण की स्थितियों को भी समझ लेता है। ऐसा लेंचो का मानना है। लेंचो ऐसा भरोसा भगवान पर करता है। Lencho was an ox of man. Lencho बैल की तरह काम करने वाला एक व्यक्ति है। Working like an animal in the fields. अपने खेत में वो पशुओं की तरह, बैल की तरह कार्य करता है, मेहनत करता है। बट स्टिल ही न्यू, लेकिन ध्यान रखें उसको ये भी पता है how to right, लिखना भी जानता है वो। ऐसा नहीं है कि वो इलिटरेट है, पढ़ा लिखा नहीं है, उसको लिखना नहीं आता। वो काम तो करता है लेकिन लिखना भी उसे आता है। The following Sunday at daybreak, अगले, अ, रविवार को जब डे ब्रेक उसका होता है, उसका लंच होता है, भोजन का समय होता है, he began to write letter which he himself would carry to town and place the mail. Lencho ने, अ, एक खत लिखना शुरू किया, which he himself, जिसे वो स्वयं would carry to town and place in the mail, उसे लेकर उस शहर जाता है और उसको वो मेल कर देता है। पत्र उसने लिखा, बिगन टू राइट, लिखने लगा, which he himself would carry, और उसने ये भी खुद से विचार किया कि जाएगा शहर and place in the mail, और उसे खुद ही पोस्ट करेगा। It was nothing less than a letter to God, कुछ और नहीं था, ये भगवान के लिए एक पत्र था। क्या लिखा उसने देखें अगले पैराग्राफ में। गॉड, ही रोट, उसने कहा ईश्वर, if you don't help me, यदि आप मेरी मदद नहीं करते हैं, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरा पूरा परिवार इस वर्ष भूखे रह जाएँगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes because the hail storm dot dot dot. देख रहे हैं, उसने लिखा मुझे एक सौ पीसोज की जरूरत है, पीसोज वहां के पैसे, मुझे एक सौ पीसोज की जरूरत है in order to sow my field again, खेत को फिर से बोने के लिए, बुआई करने के लिए खेत की, and to live until the crop comes, और उसके बाद जब तक फसल नहीं तैयार हो जाती तब तक जीविकोपार्जन के लिए, खाने के लिए, घर चलाने के लिए पैसे चाहिए। Because, क्योंकि उसने आगे लिखा the hail storm, आगे देखें डॉट डॉट डॉट, यानी पूरी कहानी उसने खत में लिख दिया कि वो ओले पड़े, मेरी फसल नष्ट हो गई, जो जो हुआ उसने सब कुछ लिखा।
He wrote to God on the envelope, उसने लिफाफा के ऊपर एड्रेस में केवल लिखा टू गॉड। जैसे आप कहीं खत लिखे तो आप उस पर पूरा एड्रेस डालते हैं, पिन कोड डालते हैं, तब किसी तरह से स्ट्रीट नंबर, हाउस नंबर सब, तब किसी तरह से खत आपका पहुँच पाता है। लेकिन वहाँ उसने एड्रेस में इतना बड़ा भरोसा, केवल ऊपर लिखा to God. But the letter inside, sorry, put the letter inside and still troubled, खत को अपने पास रखा, एंड स्टिल ट्रबल्ड, और भारी मन से वेंट टू टाउन, शहर गया। At the post office, post office पर गया। He placed a stamp on the letter, उसने अपने उस लिफाफे पर एक टिकट चिपकाया, स्टैम्प लगवाया। And dropped it into the mail box, और उसको पत्र पेटी जो होती है जिसमें खत डाले जाते हैं उसमें उसने ड्रॉप्ड छोड़ दिया उस खत को। वन ऑफ द एम्प्लॉइज, वहाँ का एक कर्मचारी, हुआ जो पोस्टमैन, जो कि पोस्टमैन था, वहाँ का एक कर्मचारी जो कि वहाँ का पोस्टमैन था, and also help the at the post office, और पोस्ट ऑफिस पर काम करता था। Went to his boss laughing heartily, तेज हँसते हुए, खूब जोर जोर से हँसते हुए वो अपने, अ, बॉस के पास गया। And showed him the letter to God, और उसने अपने बॉस को भगवान का वह पत्र दिखाया कि अब देखो भगवान के यहाँ जाना है खत पहुँचाने, हमें आ गया है पत्र भगवान के यहाँ पहुँचाने का। नेवर इन हिज कैरियर, अपने पूरे इस जीवन में, कैरियर में, अपने पूरे कार्य के इस समय में, एज अ पोस्टमैन, पोस्टमैन के तौर पर कार्य करते हुए जब तक काम किया, had he known that address, अपरिचित रहा वो इस पते से। The postmaster a fat amiable fellow, वो जो पोस्टमास्टर था वो एमेबल फेलो था। एमेबल का अर्थ होता है मिलनसार, एमेबल मीन्स होता है मिलनसार, जैसे कि ऐसे कह लें इंग्लिश में कि वन हु इज फ्रेंडली, तो वो मिलनसार टाइप का था। और आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, उसने अपनी हँसी को रोका। But almost immediately he turn serious, और वो शीघ्र ही गंभीर हुआ। टैपिंग the letter on his desk commented. Tapping means होता है थपथपाना। टैपिंग यानी putting hands on something again and again, that you can say tapping. The letter on his desk, अपने मेज पर रखा और ऐसे हाथ को थपथपाते हुए उसने कमेंटेड, कहा। क्या कहा देखें, व्हाट फेथ, कैसा भरोसा, कितना विश्वास है। आगे लिखता है, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. काश मुझमें भी ऐसा भरोसा होता उस व्यक्ति जैसा जिसने भगवान को खत लिखा। Starting up a correspondence with God, जिसने भगवान से पत्राचार करने का भरोसा किया, भगवान को एक इंसान मानकर पत्राचार शुरू किया, वैसा भरोसा काश मुझमें भी होता। So in order to shake the writer's faith, इसलिए पत्र लिखने वाले का भरोसा भगवान पर बना रहे। In order to shake the writer's faith, लेखक के विश्वास को इन गॉड, ईश्वर में बना रहे। The postmaster came up with an idea, इसलिए पोस्टमास्टर को एक उपाय सूझा। आंसर द लेटर, कि पत्र का उत्तर दिया जाए। But when he opened it, पर जब उसने पत्र को खोला, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. जब उसने खत को खोला तो उसको लगा, हम्म, कि, अ, it was evident, hmm, that to answer, कि एविडेंट मीन्स होता है पता चलना, पता चला उसको कि इसका जवाब देने के लिए needed something more than goodwill, सद्भावना, इंक स्याही एंड पेपर कागज, कलम कागज से भी ज़्यादा की ज़रूरतें पड़ेंगी। उसको लगा कि ये तो केवल कागज कलम और सद्भावना और विचार से काम नहीं चलने वाला है। जब उसने खत को खोला तो but he stuck to his resolution, लेकिन तुरंत ही उसने, रिसोल्यूशन मीन्स फर्म डिसीजन, तुरंत ही उसने निश्चय किया।
He asked for money from his employees, उसने अपने कर्मचारियों से कुछ पैसे मांगे। He himself gave part of his salary, उसने अपने भी सैलरी का कुछ पार्ट दिया। And several friends of his were obliged to give something for an act of charity. और उसने अपने तनख्वाह से जो कुछ दिया दिया, उसके मित्रों ने भी पुण्य का काम, इस चैरिटी के काम में, इसको चैरिटी का कार्य माना, पुण्य का कार्य माना, मानकर कुछ न कुछ दिया, दान दिया। दान देकर लोगों ने खुशी महसूस किया, उपकृत हुए, ओब्लाइज हुए। It was impossible for him to gather together the hundred pesos, लेकिन ये बड़ा असंभव हो गया कि सौ पीसोज जुटा पाना, सौ पीसोज नहीं जुटा पाया। So he was able to send the farmer only a little more than half, इसलिए वो पोस्टमास्टर आधा से थोड़ा सा अधिक भेजने में सक्षम हुआ। He put the money in an envelope addressed to Lencho and with them a letter containing only a single word as a signature God. उस पोस्टमास्टर ने एक लिफाफे में उसको रखा पैसे और उसमें एक पत्र रखा, जिस पत्र में सिर्फ एक मात्र शब्द लिखा, भगवान। उस पत्र में केवल एक शब्द लिखा था, भगवान का सिग्नेचर, कि मैंने दिया। The following Sunday, अगले रविवार को Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. अगले संडे को Lencho came a bit earlier, अगले रविवार को लेंचो सामान्य समय से थोड़ा पहले ही यह पूछने के लिए आ गया, usual to ask if there was a letter for him, कि क्या उसके लिए कोई खत आया है क्या। It was the postmaster, sorry, it was the postman himself who handed the letter to him. वह वही पोस्टमैन था जिसने उसके पत्र को उसके हाथ में पकड़ाया। To him while the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed good deed looked on from the doorway of his office. Postman ने उसको खत पकड़ाया, जबकि postmaster experiencing the contentment, Experiencing the contentment. Contentment means होता है satisfaction out of an act, यानी संतोष का भाव। तो जबकि पोस्टमास्टर एक संतोष का भाव अच्छे काम किया था उसने, तो उसका अनुभव लेने के लिए of a man who has performed good deed, deed means work, कार्य, अच्छा कार्य किया था, उसके परफॉर्मेंस को देखने के लिए looked on from the doorway of his office, अपने ऑफिस के दरवाजे पर खड़ा हो गया, देखने लगा। Lencho, Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. Lencho ने जरा सा भी सरप्राइज व्यक्त नहीं किया रुपए को देखकर लिफाफे में। सच वाज his confidence, इतना भरोसा था भगवान के प्रति उसका। बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन वह साहब गुस्सा हो गया when he counted the money, जब उसने रुपए को गिना। God could not have made a mistake, ईश्वर गलती नहीं कर सकता। Nor could he have denied Lencho what he had requested, न तो वह लेंचो के द्वारा किए गए निवेदन को ठुकरा सकता है, यानी लेंचो ने गलती नहीं किया है। Immediately Lencho went up to the window, Lencho went up to the window, तुरंत गया खिड़की पर, to ask for paper and ink, और वहाँ जाकर उसने कागज और कलम मांगा। On the public writing table, लोगों के लिखने की जो जगह थी, ही स्टार्टेड टू राइट, वहाँ बैठकर उसने पत्र लिखना शुरू कर दिया। With much wrinkling of his brow, उसकी भौहें सिकुड़ी हुई थी। पत्र लिखते समय गुस्से में था तो उसकी भौहें सिकुड़ी हुई थी। लिख रहे हैं ना यहाँ, with much wrinkling of his brow, उस भौहों को सिकोड़ते हुए सिकुड़ी हुई थी। Caused by the effort he had to make to express his ideas, जिससे कि अपने विचारों को अच्छे ढंग से व्यक्त कर सके। भौहें को सिकोड़ कर लिख रहा था। When he finished, जब वह लिख चुका, he went to the window to buy a stamp, खिड़की पर फिर से गया, वहाँ एक टिकट खरीदा। Which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist, और वह लिफाफे को लेकर उसने उसे अपने थूक से, his fist, हथेली के दबाव से, and, uh, L I C K E D, licked means होता है जीभ से चाट कर उसको गीला किया, एंड then affixed, और उसको चिपका दिया, टू द एनवलप, लिफाफे पर, with blow of his fist, अपने हाथ के दबाव से, हथेली के दबाव से चिपकाया उसने। The moment That the letter fell into the mailbox, the postmaster went to op- open it it's. ठीक उसी समय the letter fell into the mail box, जैसे ही लेटर को उसने मेल बॉक्स में डाला, the postmaster went to open it, postmaster तुरंत गया। जैसे ही लेंचो वहाँ से निकला, पोस्टमास्टर ने जाकर उसके डिब्बे को खोला और वो पत्र को निकाला। It said, उस पर लिखा था, क्या लिखा था इसको देखें। उसने लिखा था, गॉड, भगवान, of the money that I asked for, जो रुपया मैंने आपसे मांगा, ओनली सेवेंटी पीसोज रीच्ड मी, केवल सत्तर पीसोज मेरे पास पहुंचे हैं। सेंड मी द रेस्ट, बाकी का भेज देना, बाकी का भगवान पैसे भेज दीजिएगा। सिंस, क्योंकि I need it very much, यहाँ सिंस का अर्थ क्योंकि, I need it very much, मुझे इसकी सख्त ज़रूरत है। But don't send it to me through the mail, लेकिन ये रुपए मुझे डाक से मत भेजिएगा। Because, क्योंकि the post office employees are bunch of crooks, क्योंकि ये रुपए मुझे यहाँ से पोस्ट ऑफिस से मत भेजिएगा, क्योंकि डाकघर के सारे कर्मचारी जितने भी लोग हैं यहाँ एक बेईमानों का समूह है, ये पैसे मुझे डाक से मत भेजना। ऐसा लेंचो ने लिखा और उसके बाद अपना नीचे सिग्नेचर किया लेंचो। तो ये चैप्टर है बेटा आपका सेकंड, दो पार्ट में मैंने इसको बनाया, पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड। आप इसको यूट्यूब के माध्यम से आसानी से देख सकते हैं और इसके माध्यम से आप किताबें पढ़ सकते हैं। इस लॉकडाउन में ये वीडियोज आपकी बड़ी मदद करेंगे। इन वीडियो से आप पूरे चैप्टर को आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसका नोट्स भी हम आपको उपलब्ध कराएंगे। मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आपके साथ। आप मेहनत करें, आपके कोर्स पूरे हों और आपकी तैयारी अच्छी हो। Thank you very much.